है लो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत आए आपका हमारे यूट्यूब चैनल एसेस लाइब टीपी इंडिया पर अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और पास आए वैलेगन को प्रेस करें और वीडियो को ज्यादा ज्याद करें लिए व्रोश्चर कैरें में मौज़ूद रिकॉर्ट में फ्यूचर प्लान को लेकर पुरी ख़वर सामने आई ज्यादोस्तों बीर ह्वान बार भीर महान के व्रोडेट सामने आ गया है इसबार फैंस के लिए अच्छी कवर नहीं है आगये गे जिस ढीने चीन सपि लेकिन लोकर रेसलर की हलत बीर महार ने खराब की उन्हें बहुत ताकतवर दिखाया गया था मिस्टीरियो फैमली के साथ उनकी राइबलरी रही लेकिन इसके बाद सब खत्म हो गया पिछले कुछ महीनों से बीर महार रोश्टर में नज़र नहीं आये कई सुपरिश्टारों में तो ये कहा गया था कि सायद बीर को अब रिलीज कर दिया जाएगा हाला कि NXT में अब उनकी एंट्री करा दी गई है इसका मतलब साफ है कि मेर रोश्टर में उनके लिए कोई प्लान नहीं है कुछ ऐसा ही हाल कमांडर अजीज का भी रहा है WWE सुपरेशार बीर महान को लेकर बुरी खबर सामने आई Fightful की नई रिपोर्ट का नुसार बीर और अजीज के लिए WWE क्रियेटिव टीम के पास कोई आडिया नहीं है बीर आने वाले रोख के एपिसोड में भी नजर नहीं आएंगे उनके उन्हें आगामी किसी भी एपिसोड के लिए बुक नहीं किया गया है हाल ही में NXT के एपिसोड में सांगा के साथ बीर महान दिखाई दिये थे ऐसा लग रहा है कि आब ये दोनों फिर से टेग टीम में काम करेंगे बीर महान के लिए ये ख़वर सुनकर भारती फेंस को बुरा जरूर लगेगा कमांडर आजीज को भी बीर की तरह पहले ब्लू ब्रांड में तगड़ा पुश दिया गया था लेकिन बाद में उन्हें WWE TV से गया भी कर दिया गया अंतिम बार वो NXT हाउस सो में जुलाई में नजर आये थे अब देखना होगा कि बीर महान और अजीज के लिए WWE की आगे क्या प्लानिक रहेगी बीर के उपर सभी की नजरे रहेंगी क्योंकि वो NXT के सो में दिखे थे जी हाँ दोस्तों WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम बड़ी ख़बरों के साथ अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube चैनल SS Live TV इंदिया को सबस्क्राइब करें और पास आए वेल ऐकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्वियर करें